नमो नमः विद्यार्थियों, आज हम हमारी संस्कृत कक्षा आठवीं का चतुर्दश पाठ देवी अहिल्या पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हम देवी अहिल्या के जन्म, उनका व्यक्तित्व, न्यायनिष्ठा, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। चतुर्दश पाठ देवी अहिल्या। चतुर्दश पाठ है हमारा देवी अहिल्या। प्रस्तुत पाठ जो है वो एक महान स्त्री देवी अहिल्या के जीवन चरित्र को दर्शाता है, जो मालवा प्रदेश के खंडेराव की जी जो थे उनकी पत्नी थी। उनका जन्म 31 मई 1725 को महाराष्ट्र के चौंडी गांव में हुआ था। उनका व्यक्तित्व जो था वो बहुमुखी प्रतिभा से संपन्न था। वे प्रजा को चाहने वाली, धर्मपरायण व कर्तव्य निष्ठावान महिला थी। उनकी शासन व्यवस्था, अर्थनीति, रक्षा नीति व विद्या के प्रति लगाव अनुपम था। अब इस पाठ में हम बच्चों के द्वारा, अर्थात यहाँ पे एक वार्तालाप हो रही है, उसके माध्यम से हम इस पाठ को समझेंगे। तो आइए समझते हैं। अंजना, हरिओम भ्रातः भवान कुतः आगच्छति। देखिए अंजना ने कहा, हरिओम भैया आप कहाँ से आ रहे हैं? अंकेश ने कहा, अंकेशः भगिनी मालव प्रदेशतः आगच्छन् अस्मि। अर्थात अंकेश ने कहा, बहन मैं मालवा प्रदेश से आया हूँ। अंजना, तव जन्मदेशः मध्य प्रदेशस्य मालव क्षेत्रे वर्तते किम, तत्र को विशेषः? अर्थात अंजना ने पूछा, क्या तुम्हारा जन्म देश जो है, अर्थात जन्म स्थान जो है वो मध्य प्रदेश का मालवा क्षेत्र है, उसकी क्या विशेषता है बताइए तो। अब अंकेश ने कहा, आम सत्य है, विक्रमादित्य भोजराजाभ्याम पोषिते मालव क्षेत्रे अहिल्यायाः प्रजावात्सल्यम इति विषयम् अधिकृत्य लेखन प्रतियोगिता आसीत्। देखिए उन्होंने क्या कहा कि हाँ, विक्रमादित्य और भोजराज के द्वारा शासित मालवा क्षेत्र में Ahilya Bai का प्रजा प्रेम विषय पर लेखन प्रतियोगिता थी। अंजना बोल रही है, तर्हि कथय में अहिल्या व्रतम श्रोतुम इच्छामि। तो अब अंजना ने क्या कहा, तो मुझे Ahilya Bai से के संबंध में बताइए, मैं सुनना चाहती हूँ। अब अंकेश ने कहा, सुशीलाबाई माणकोजी इति अनयोः सुपुत्री आसीत्। Ahilya Bai महाराष्ट्रस्य चौंडी ग्रामे पञ्चविंशत्युत्तरशतदश ख्रीष्टाब्दे अर्थात 1725 मई मासस्य एकत्रिंशे इकतीस दिनांके जन्म अलभत। अंकेश ने कहा, सुशीलाबाई और माणकोजी इन दोनों की एक सुपुत्री थी। Ahilya Bai का महाराष्ट्र के चौंडी ग्राम में 31 मई सन 1725 में जन्म हुआ था। अंजना, नर्मदा शिप्रा शिवना चंबल नदीभिः संपन्नस्य मालव क्षेत्रस्य वधू खंडेरावस्य पत्नी खलु Ahilya Bai. अर्थात नर्मदा, शिप्रा, शिवना, चंबल आदि नदियों से संपन्न मालवा क्षेत्र की बहू और खंडेराव जी की पत्नी Ahilya Bai थी। अंकेश आम सूबेदार मल्हार रावस्य पुत्रवधू मालव प्रजानां सर्वस्वम् आसीत्। अहिल्यायाः व्यक्तित्वं बहुमुखी प्रतिभा संपन्नं वर्तते स्म। एषा प्रजावत्सला, धर्मपरायणा, न्यायनिष्ठा महिला आसीत्। इंदौर नगरे तस्य राजवाड़ा क्षेत्रं सुन्दरं पवित्रं च अस्ति। अद्यापि राजवाड़ा स्थलम् इंदौर नगरस्य हृदयमिव प्रेक्षणीयं वर्तते। अत्र देश विशे विदेशेभ्यः यात्रिकाः दर्शनार्थम् आगच्छन्ति। अंकेश ने कहा, हाँ, सूबेदार मल्हारराव की पुत्रवधू मालवा की प्रजा की सर्वस्व थी। अर्थात सूबेदार जो मल्हार राव थे उनकी वो पुत्र वधू थी। उनका पुत्र कौन था? खंडेराव जी उनके पुत्र थे और उनकी पुत्र वधू जो थी वो Ahilya Bai थी। Ahilya Bai का व्यक्तित्व बहुमुखी प्रतिभा संपन्न था। वह प्रजावत्सला, धर्मपरायणा और न्यायप्रिय महिला थी। इंदौर नगर में उनका राजवाड़ा क्षेत्र सुंदर और पवित्र स्थान है। राजवाड़ा में उनका जो एक स्मृति के तौर पर जो एक क्षेत्र बचा हुआ है वो राजवाड़ा के रूप में कहलाता है, जो कि इंदौर के बीच में बसा हुआ है। आज भी राजवाड़ा का स्थान इंदौर नगर के हृदय के रूप में एक देखने योग्य स्थान है। यहाँ पर देश और विदेश से यात्रीगण देखने के लिए आते हैं। अंजना स्मरामि तस्याः धर्मनिष्ठां स्वपुत्रस्य मालेरावस्य मरणानन्तरं नर्मदातीरम् इंदौर समीपस्थं महेश्वर स्थानं राजधानीं चकार। अर्थात अंजना ने कहा, मैं उनकी धर्म धार्मिक निष्ठा को जानती हूँ। अपने पुत्र मालेराव की मृत्यु के बाद नर्मदा के किनारे इंदौर के समीप स्थित महेश्वर को उन्होंने अपनी जो था राजधानी बनाया था। अंकेशः पुनः पुनः स्मरतु। प्राचीन कालतः अवंतिका नाम्नी प्रसिद्धा उज्जयिन्या महिष्मती नाम्ना प्रशस्तं महेश्वर च इति स्थानद्वयं मालवक्षेत्रे अंतर्भवति। देखिए उसने क्या कहा, वो बार बार यही याद दिला रहा था। प्राचीन काल में अवंतिका नाम से जो प्रसिद्ध था वो था, कौन सा स्थान था? उज्जैन था। उसके पश्चात महिष्मती जो है वो भी पुराने टाइम में महिष्मती नाम था और आज के टाइम में महेश्वर नाम है। तो ये दोनों स्थल भी जो है वो मालव क्षेत्र के अंतर्गत ही आते हैं। अंजना राज्ञा महिष्मता निर्मिता महिष्मती अधुना महेश्वर नगरमेव अस्ति। अनूपदेशस्य राज्ञः सहस्त्रार्जुनस्य राजधानी अपि आसीत्। अंजना ने कहा कि राजा महिष्मता द्वारा निर्मित महिष्मती आज के समय में महेश्वर नगर के नाम से प्रसिद्ध है। यह अनुपदेश के राजा सहस्त्रार्जुन की राजधानी भी हुआ करती थी। अंकेशः अथ किम रामायण महाभारत ग्रंथयोः बौद्ध जैन धर्म ग्रंथेषु अपि महेश्वरस्य उल्लेखो वर्तते। कालिदास विरचिते रघुवंशे महिष्मती वर्णनम् अस्ति। आदिशंकर मंडन मिश्रयोः मध्ये शास्त्रार्थ चर्चा महेश्वर स्थाने एव अभवत्। एतदेव पुण्यक्षेत्रम् अहिल्यायाः राजधानी च अभवत्। अंकेश क्या कह रहा है? अच्छा अच्छा, रामायण और महाभारत ग्रंथों में तथा बौद्ध और जैन धर्म ग्रंथों में भी महेश्वर का उल्लेख मिलता है। कालिदास कालिदास जी के द्वारा जो लिखित रघुवंश महाकाव्य में महेश्वर का वर्णन मिलता है वो यही है। आदि शंकराचार्य और मंडन मिश्र के मध्य शास्त्रार्थ चर्चा महेश्वर स्थान पर ही हुई थी। यही पावन भूमि Ahilya Bai की राजधानी राजधानी थी और ये जो महेश्वर है वो इसी के कारण जो है बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध भी है। अंजना Ahilya Bai धीरा शासन प्रवीणा च आसीत् इति पठित्वा, अर्थात अंजना ने कहा कि हमने ऐसा भी पढ़ा है कि Ahilya Bai धैर्यशालिनी और शासन संचालक में दक्ष थी। अंकेश आम आम सत्यम खलु, हाँ हाँ बिल्कुल सत्य बात है ये तो। तस्या शासन व्यवस्था अर्थनीति रक्षा नीति विद्या प्रीति च विशिष्टा इति ज्ञायते। अंजना अहो भाग्यं मालव क्षेत्रस्य जयतु कीर्तिशेषा Ahilya Bai. अंकेशः जयतु जयतु लोकमाता Ahilya Bai. उभौ सर्वं सहा जितक्रोधा Ahilya Bai कीर्तिता धर्मार्थ काम मोक्षेषु निरता राजते सदा। अर्थात उनकी जो शासन व्यवस्था थी, किसकी? Ahilya Bai की शासन व्यवस्था, अर्थनीति, रक्षा नीति और विद्या प्रीति असाधारण थी, ऐसा प्रसिद्ध है। अंजना ने फिर कहा कि मालव क्षेत्र का कितना सौभाग्य है, कितना यशस्वी है कि उनको Ahilya Bai का मतलब एक वरदान मिला है, वरदान स्वरूप ही मिला है कि उनके उसमें Ahilya Bai ने अपना राजपाट चलाया है। Ahilya Bai की क्या हो, जय हो। अंकेश ने कहा लोक माता Ahilya Bai की जय एवं विजय हो। दोनों दोनों एक साथ खड़े होकर बोलते हैं कि इस धरती पर क्रोध विजयिनी Ahilya Bai की कीर्ति व्याप्त रहे, धर्म अर्थ काम और मोक्ष प्राप्ति में वे सदैव संलग्न रहे।